बिहार में द्वितीय चरण की शिक्षक भर्ती में जो आपके प्राथमिक शिक्षक भर्ती के 9431 पदों के लिए भर्ती आई हुई है, उसमें आयोग के द्वारा एक बहुत बड़ी गलती किया गया है, बहुत बड़ा ब्लंडर मिस्टेक है, उस पर हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। जो आपका सिलेबस दिया दिया गया है, जो आपका परीक्षा पाठ्यक्रम है, उसमें बहुत बड़ी गलती है, उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। लेकिन जो आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती आई है द्वितीय चरण में, जिसमें टोटल नौ हज़ार चार सौ इकतीस सीटें हैं, उसमें कौन कौन फॉर्म भर सकता है, सी टेट में कितने नंबर होना चाहिए, परीक्षा पैटर्न क्या है, कितने नंबरों का पेपर होगा, इसके ऊपर हम लोग एक पहले से ही वीडियो बना चुके हैं जो कि सुबह इसी यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध कराई गई है। तो अगर आप लोगों को वो सारी चीज़ें नहीं पता है तो जाके देख लीजिए। इसमें वीडियो लेक्चर में हम लोग आयोग की जो बहुत बड़ी गलती है उसके ऊपर चर्चा करेंगे, वो गलती है सिलेबस की। तो आइए सिलेबस हम लोग देखते हैं। देखिए ये आपका नीचे यहाँ पर सिलेबस लिखा गया है और सिलेबस को हमने अलग से एक कॉपी पे लिख लिया है, उस पर उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर अब चर्चा करने वाले हैं। देखो भैया, आपका परीक्षा पैटर्न और पाठ्यक्रम क्या है वो आज सारी चीज़ें आपको पता है, नहीं पता है तो एक बार हम लोग फिर से इस पर चर्चा कर लेते हैं। इसके अलावा आपका सिलेबस और परीक्षा पाठ्यक्रम दोनों में क्या कमियां हैं वो भी आपको पता चल जाएगा। देखिए जो आपका B P S, B P S C में द्वितीय चरण का प्राथमिक शिक्षक भर्ती आई हुई है उसमें टोटल 150 प्रश्न रहने वाले हैं। एक प्रश्न एक नंबर का होगा, तो कुल मिला के 150 नंबरों का आपका पेपर होगा, यानी टोटल आपको 150 प्रश्न मिलने वाले हैं। लेकिन जो मेरिट बनेगी वो 120 नंबरों की बनेगी, ठीक है, जितना आप क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, मेरिट 120 नंबर की बनेगी, पेपर 150 नंबर का होगा, तो बाकी जो 30 नंबर होगा वो किसका होगा, तो जो पहला भाग होगा 30 नंबर वो किसका होगा, भाषा का। तो पहला भाग किसका होगा भैया, भाषा का। कितने नंबर का होगा, 30 नंबर का। भाषा में ध्यान रखिएगा अंग्रेजी अनिवार्य है, ठीक है, तो भाषा 30 प्रश्न मिलेंगे आपको, यानी तीन तीस नंबर का आपका पेपर होगा, जिसमें अंग्रेजी 8 नंबर की आएगी और 22 नंबर में आपको हिंदी, उर्दू, बांग्ला तीनों में से कोई एक भाषा चुननी पड़ेगी। तो 8 और 22 कुल मिला के 30 नंबर का आपका पेपर होगा, जो पहला पार्ट होगा ये अनिवार्य होगा। और इसमें पास होने के लिए कितना नंबर चाहिए, इसमें भैया पास होने के लिए 9 नंबर चाहिए। इसका मतलब क्या है कि आपका जब पहला पार्ट आपका आएगा, पेपर आएगा, तो उसमें अगर आपके 9 नंबर नहीं आते हैं तो आगे आपकी कॉपी ही चेक नहीं होगी, फिर आगे आप कितनों भी नंबर ले आओ उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब आपका जो पेपर है 3 भागों में डिवाइड है। पहला भाग कितने का होगा, 30 नंबरों का होगा। अच्छा, इससे पहले जो प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती में आपकी जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती आई थी, पीआरटी का पेपर हुआ था, उससे यहाँ पर तुलना मत करिएगा, सारी चीज़ें बदल चुकी हैं, ठीक है। पूरा परीक्षा पाठ्यक्रम जो है, परीक्षा पैटर्न जो है बदल चुका है। तो जो अभी-अभी 2 महीना पहले पेपर हुआ था प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती का, उससे और अभी का तुलना आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। प्रथम चरण में 2 दिन आपका पेपर हुआ था, अब आपका पेपर एक ही दिन होगा, एक ही दिन होगा और टोटल 150 प्रश्नों का पेपर होगा, एक ही दिन पेपर होगा, एक पेपर होगा, 150 प्रश्नों का पेपर होगा, ठीक है। तो पहले पार्ट में क्या आएगा ये हमने बता दिया, ये क्वालिफाइंग रहेगा, 30 नंबरों का क्वालिफाइंग है, जिसमें आपको टोटल 9 नंबर लाना ही पड़ेगा पास होने के लिए। इसमें अंग्रेजी आपको 8 प्रश्न मिलेंगे और हिंदी, उर्दू, बांग्ला इनमें से जो भी भाषा का आप चुनाव करेंगे उसके टोटल 22 प्रश्न मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं दूसरे भाग में। जब आप आगे बढ़ेंगे, जब आप पेपर देंगे और आगे बढ़ेंगे तो आगे बढ़ने पर आपको दूसरा पार्ट मिलेगा 40 नंबरों का, ठीक है। इसमें सब कुछ है, 40 नंबर यानी 40 प्रश्न इसमें रहेंगे। इसमें आपका गणित भी आएगा, ये इसका पाठ्यक्रम लिखा हुआ है, इसमें आपका गणित भी आएगा, रीजनिंग भी आएगा, सामान्य जागरूकता भी आएगी यानी जनरल नॉलेज भी आएगी, करंट अफेयर्स भी आएगी, विज्ञान भी इसमें रहेगा, एसएसटी यानी सामाजिक अध्ययन वाले जो विषय होते हैं जिसको हम लोग सामाजिक विज्ञान कहते हैं। और इसमें हमारा क्या होता है, इसमें हमारा भूगोल शामिल होता है, इतिहास शामिल होता है, संविधान होता है, अर्थशास्त्र होता है, ये सारे जो सब्जेक्ट होते हैं वो एसएसटी के अंतर्गत आते हैं, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आते हैं, वह भी इसमें शामिल रहेगा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन भी आपको अलग से पढ़ना है, भूगोल और पर्यावरण भी आपका शामिल रहेगा, यानी गणित और रीजनिंग भी आपको पढ़नी है। ये दूसरा पार्ट होगा 40 नंबरों का। तो कुल मिला के आपके 30 नंबर पहले, 40 नंबर अब हो गए 70 नंबर, बाकी का बचा क्या है यहाँ पर बचा भैया 80 नंबर। तीसरा जो पार्ट होगा वो 80 नंबरों का होगा। और यही आयोग ने क्या किया भैया, गलत किया है। यही आयोग ने क्या किया है, अपने नोटिफिकेशन में गलत बताया है। तो 80 नंबरों के लिए आयोग ने क्या बताया है कि हिंदी, उर्दू, बांग्ला इन तीनों भाषाओं में से किसी एक भाषा का चुनाव करना है। ये पूरी तरीके से गलत है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती का यह पाठ्यक्रम नहीं होता है। आपको पता है, अगर पिछले जो अभी प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती हुई है प्राथमिक में, उसमें आपने देखा होगा 120 नंबरों में आपका जीएस, जीके, करंट अफेयर्स, गणित और आपका रीजनिंग, ये सारे सब्जेक्ट आते हैं। अच्छा, बिहार में मनोविज्ञान पूछा ही नहीं जाता था, नहीं जाता है। जैसे हम लोग डीएसएसबी का पेपर देते हैं या केवीएस का पेपर देते हैं या उत्तर प्रदेश में यूपी टेट अथवा शिक्षक भर्ती का पेपर देते हैं उत्तर प्रदेश में, तो वहाँ पर मनोविज्ञान एक ही बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है, लेकिन बिहार में मनोविज्ञान नहीं पूछा जाता है। चलो कोई बात नहीं, लेकिन आपका ये हिंदी, बांग्ला, उर्दू ये आपका सिलेबस नहीं हो सकता है। ये तो भाषा है, इसका पेपर तो हमने इस ऊपर 30 नंबरों में पहले से ही दे दिया है। देखो, आप हिंदी के टीचर नहीं बनने वाले हैं। जब, जब आप प्राइमरी में टीचर बनते हो तो हिंदी के टीचर नहीं बनते हैं, उर्दू के टीचर नहीं बनते हैं, बांग्ला के टीचर नहीं बनते, किसी भाषा के टीचर आप नहीं बनते हैं। ये जो सिलेबस होता है, इस प्रकार का सिलेबस, ये कक्षा छः सात आठ का सिलेबस होता है, नौ दस का सिलेबस होता है और इंटर कॉलेज यानी ग्यारह बारह का सिलेबस होता है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ये सिलेबस नहीं होता है। प्राथमिक में होता जो अध्यापक होता है वो सारे विषय पढ़ाता है, इसलिए इस 80 नंबरों में आपके सभी सब्जेक्ट आने चाहिए जो आप प्राथमिक में पढ़ते हैं, जैसा सिलेबस आपका प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती में था। तो ये यहाँ पर आयोग के द्वारा एक ब्लंडर मिस्टेक की गई है, बहुत बड़ी गलती की गई है। भैया भाषा का अध्यापक नहीं बनना है, 80 नंबरों में जो उन्होंने भाषा लिखा है, भाषा का अध्यापक प्राथमिक शिक्षक भर्ती में नहीं होता है, वो सभी विषय का अध्यापक होता है। इसलिए इस 80 नंबरों में सब, यानी 80 प्रश्न जो आएंगे उसमें आपके सभी प्रश्नों को शामिल करना चाहिए था, सभी सब्जेक्ट को शामिल करना चाहिए था। अथवा अगर ये नहीं करते तो क्या करते, ये 120 नंबर हो रहा है, ये देखिए टोटल 40 और 80 120 नंबर हो रहा है, तो 120 नंबर का जो सिलेबस पिछले बार पेपर में था, प्रथम चरण की शिक्षक भर्ती में था, वही यहाँ पर दे देते। तो हम यहाँ पर क्या बताना चाह रहे हैं, आयोग की ब्लंडर मिस्टेक है कि यह प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आपको भाषा का अध्यापक बना रहा है। प्राथमिक में भैया भाषा का अध्यापक नहीं होता है, वो सभी विषयों का अध्यापक होता है। तो ये जो सिलेबस आयोग के द्वारा दिया गया है ये गलत सिलेबस है। हो सकता है एक दो दिनों बाद इस सिलेबस में संशोधन किया जाए, आपके परीक्षा पाठ्यक्रम में संशोधन किया जाए। ऐसा भी हो सकता है कि, कि ये जो 40 नंबरों वाला जो आपका सिलेबस दिया गया है यही टोटल 40 नंबर ना बना के टोटल 120 नंबरों का सिलेबस कर दिया जाए, क्योंकि पिछली बार यहाँ पर जो 40 नंबर का सिलेबस दिया गया था यही आपका टोटल 120 नंबर के सिलेबस में आया था। समझ रहे हैं ना, यही आपका पुराना वाला सिलेबस है जो 120 नंबर का पेपर हुआ था पिछली बार वाला, लेकिन यहाँ पर इन्होंने अलग-अलग किया है, तो यानी कि यह आयोग की बहुत बड़ी गलती है। चलिए कुछ आगे भी बात कर लेते हैं। जो आपका पेपर होगा उसमें निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है, बिल्कुल भी आपकी निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। इससे पहले प्रथम चरण में आपका जो प्रश्न रहता था उसमें 5 विकल्प आते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब आपके एक प्रश्न में 4 विकल्प दिए जाएंगे। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है, 4 विकल्प आपको मिलेंगे एक प्रश्न में, तो कुल मिला के आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से तुक्का लगा सकते हैं। और जो पेपर का स्तर होगा, कठिनाई का स्तर होगा, वो हाई स्कूल स्तर होगा। आपके गणित के, रीजनिंग के, ये सारे जो प्रश्न आएंगे, जीएसजी के, और आपका जो करंट अफेयर्स आएगा वो हाई स्कूल स्तर का आएगा, यानी जो सामान्य अध्ययन रहेगा वो हाई स्कूल स्तर का रहेगा। लेकिन इतना तो आपको पता ही है, आप लोग पिछला पेपर देख ही चुके हैं कि बीपीएससी का जो भी पेपर होता है वो भैया खतरनाक ही होता है। इसको हल्के में बिल्कुल भी लेने की कोशिश मत करिए। लेकिन आपकी मेरिट 120 नंबरों में बनेगी तो यकीन मान के चलिए कम से कम आपका जो कट ऑफ रहेगा वो 70 कट ऑफ जाएगा, क्योंकि तुक्का बहुत लोग मारेंगे, 50 नंबर 60 नंबर तो कोई भी ला सकता है। तो गिरी से गिरी हालत में आपका कट ऑफ 70 नंबर रहने वाला है और आप लोग अपनी ज़बरदस्त तैयारी करिए। यहाँ पर हमें उम्मीद है ये जो 40 नंबर का सिलेबस दिया गया है इसी को संशोधित करके टोटल 120 नंबरों का सिलेबस बना दिया जाएगा, यानी 120 प्रश्नों का सिलेबस बना दिया जाएगा। आयोग के द्वारा ये जो ब्लंडर मिस्टेक की गई है इस पे जल्द से जल्द उन्हें ध्यान देना चाहिए और इस पे संशोधन करना चाहिए। आयोग जो हमारा बीपीएससी आयोग है उसने सुबह एक नोटिफिकेशन आता है, दोपहर में एक नोटिफिकेशन आता है, शाम को एक नोटिफिकेशन आता है। बिहार की जो द्वितीय चरण की शिक्षक भर्ती है उसमें आयोग भी पगला गया है और स्टूडेंट जो हैं वो इतने सारे नोटिफिकेशन देख देख के वो भी पागल हो गए हैं। तो हमारी आयोग से यही विनती है कि एक ही बार में आप सारी चीज़ें क्लियर कर दीजिए और एक ही बार एक ही नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें एक साथ निकालिए। एक तो फॉर्म भरने की डेट आपने नहीं बढ़ाई है, फॉर्म की डेट है वो जो ख़त्म होने वाली है और उसके बाद आप इतने इतने संशोधन करते रहते हैं, स्टूडेंट भी परेशान हो जाता है और वो भी कन्फ्यूज रहता है करें क्या करें और क्या ना करें। तो ये ब्लंडर मिस्टेक आयोग की है, इसके ऊपर ध्यान आकृष्ट करने के लिए यह वीडियो बनाई गई थी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और हाँ, आपके क्या विचार हैं उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।